हम अंजने सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। बाई वरत समान जिने स्रीराम बनाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। हें राम भख्त हनुमार तुम तो हूँ ब्ड़ बनेमार। गौतम रिसी ने साप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी ही माता पंजाओ बोली अंजनीर सिवर ये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा पिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया चोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम्हें तो हो बड़े बल्यवार ते राम भक्त हनुमार तुम्हें तो हो बड़े बल्यवार मोहनी रूप जो विशनो जी ने भोले को दिखलाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतम रिसी का साह कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम भेग ये आपका तो यू व्यरत न जाएगा काम रिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं कम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझको बाहर ना याना भंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लग भोले है देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिणा किसी का पानी ना पीते है हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्वी राम गुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं ए राम भक्ति हनुमान तुम्हों भड़ बलवान ए राम भक्ति हनुमान तुम्हों भड़ बलवान पोली अंजनी है जो की ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसी गौतम ने दिया कहने लगे कहें अंजनी इसको ना समझो साथ ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बना पीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्ति से लोक कहेंगे और नाम हनुमान मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं तमकता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान अवन के जरिये कान से होकर ये हैं गर्प में आये इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाए किंतु गर्ब में पढ़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बल्यान बोले जीने जैसा कहा था रखा नाम हनुमान देखके एक दिन आसवान में लटक रहा फलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमान समझ के फल वो सुर्यदेव को निगल ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्वी राम बुलाते हैं कम कथा सुनाते हैं ए राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ते राम भरत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान सुर्यदेव को जो निगला तो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सुरज को समझ के मीठा फल हो ए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सुर्यदेव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंड्र देव ने वच्च लिया है ता वच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हे श्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बरवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बरवान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया पेक को रो सास भी लेना सब का फिर तो हो गया था दुस्रवा प्रम्हा जी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्र देह प्रम्हा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भस्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान कवन देव ने ब्रम्हा जी की लिंतीली है मार वज्र देह का ब्रम्हा जी ने दिया उन्हें वर्दान सुर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवो ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आओ रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्मान किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आएं वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाएं राजा तसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरां खुसी मनाएं नगरी सारी हो रह मंगलगां बोले बाल रूपी दर्सन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे जारी बनके मदारिया योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिडी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुर्सोतम स्रीराम खेल को देखन चाहते है राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते है बोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये वानर तो है मेरे मन को भाया ये वानर तो मैं रखूंगा बोले है स्रीराम लेकिन खेल दिखाकर भोले कर गए है प्रस्था माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बल्वान राजा तस रतने फिर तो है बानर कई मगाएं माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहें अपने मंत्री को राजा ने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रिवन आकर उनको सिस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाओं अब तुम जाओ हनुमान हम बनबास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई मरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह वर्स को सिरी राम जब आये हैं वनवान बलिवद करके सुग्रियू से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सोयोजन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छे का कर दिया काम तमाओ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भरत हनुमा तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भरत हनुमा तुम तो हो बड़ बलवान बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगरी चढ़ाई डटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे है सिरी राम के बोल रहे मुख से जैकारे है लखन लाले और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लख्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योत ऐसे पहले जाकर संजीवन लाए भरत समान राम प्रभू ने भाई बत लाए राम प्रभू तुमें कुछ हो करके गले लगाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान लंका विजय कर लोटी सभी जब योध्या आते है सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे है मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला ता तो तले चबाई है लंका पती विभी सन ने फिर कह दी ऐसी बाट तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाग इतने कीमती मोती तुमने क्यूं विखराए है क्या हिरते में तेरे भी सी आराम समाए है फाड के सीना सी आराम का दरस कराते है पावन कथा सुनाते है पाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते है हम कथा सुनाते है हे राम भब्क हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यों वीरों के है वीरे ये अपने माभीर हनुमान राम भक्त है बड़े निराले गुले और बलकी खां। स्री रॉम की आज्या का सद पालन है करते भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजर लहन ने बनाया चोनोटिक चैनल सुनेगा जो भी इस गाथा को होंगे काम सब्वों वोजी सुरेश सिलाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्वान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्वान जड्वान को चूब टी अूँड़ को शायर सच्वार सूर्फां कि भी को रहा हुआजर शायर भी हम पपोर का बतना हा जड़का जरी चाल्चार स्वाल